हेलो एवरीबॉडी, यहाँ स्वागत है आपका और पूरे वक्त में भगवान के साथ आपका। आज हम बात करेंगे handling events in React class component. पिछले वीडियो में हमने देखा था कि फंक्शनल कंपोनेंट में कैसे हैंडल करते इवेंट। तो जैसा कि देख सकते हैं कि पिछले वीडियो में हमने क्या किया था, हमारा ऐप जो है फंक्शनल कंपोनेंट था, उसमें हमने event handling की थी। अब मैं क्या करूँगा, इस फंक्शन को रिमूव कर दूंगा, ठीक है। अभी हम क्या बनाने वाले, क्लास बेस्ड कंपोनेंट। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, पहले क्लास पर आऊँगा, let's say class, right, और यहाँ पे मेरा क्लास का नाम क्या है, ऐप, और यहाँ पे क्लास बन गई, राइट। अभी नॉर्मल है, मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक्सटेंड्स, और ये एक्सटेंड किसको करेगा, रिएक्ट डॉट कंपोनेंट, ताकि ये अपना जो कंपोनेंट है ये नॉर्मल कंपोनेंट नहीं है, ये रिएक्ट बेस्ड कंपोनेंट है। इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, रिएक्ट को इंपोर्ट करनी पड़ेगी। तो मैं क्या करूँगा, इंपोर्ट रिएक्ट फ्रॉम किससे, रिएक्ट पैकेज, राइट। सो अब ये क्लास जो है अपनी स्पेशल क्लास बन गई है, रिएक्ट इसको पहचानता है। अगर मैंने इसको हटा दिया तो बेसिकली ये नॉर्मल क्लास है, लेकिन अब हम इनहेरिट कर रहे हैं। अब जब आप इनहेरिट करते हो तो पहले जिस क्लास को इनहेरिट करते हो उसको कंस्ट्रक्टर में क्या करना पड़ता है, नमस्कार बोलना पड़ता है। कैसे, सुपर कीवर्ड यूज़ करके। तो बेसिकली यहाँ पे हम सुपर कैसे कॉल करेंगे, as a function, as a method, right, या फंक्शन जो भी बोलना चाहे। और अपने को यहाँ पे क्या मिलेगी, प्रॉप्स। ये हमें कौन देगा, रिएक्ट, और हमें इसको पास कर देना है नॉर्मली यहाँ पर। अब यहाँ पे यूज़, यहाँ पे एक वार्निंग आ रही है, बेसिकली क्या कह रहा है, कंस्ट्रक्टर्स यूजलेस कंस्ट्रक्टर, गाली नहीं दे रहा, बेसिकली सच कह रहा है, क्योंकि हम इसमें कुछ यूज़ नहीं कर रहे। अगर आप जैसे this dot करोगे तो यू ये चला जाएगा, ठीक है। तो अभी के लिए यहीं रहने देते हैं और हम शुरू उसके बाद क्या करने वाले, एक बटन बनाते हैं। तो हम बटन कहाँ बनाएंगे, यहाँ पे एक मेथड यूज़ होती है, इसको बोलते हैं रेंडर, राइट। इसको रिएक्ट कॉल करेगा और ये जो है बेसिकली इसके अंदर एक रिटर्न होता है, ठीक है। अब यही चीज़ फंक्शनल कंपोनेंट में डायरेक्ट रिटर्न होती है, यहाँ पे हम रेंडर यूज़ करते हैं। अब यहाँ पे अपने को लिखना है J S S com, J S X component. अब लेट्स से मैं यहाँ पे क्या कर रहा, नॉर्मली बटन लिख रहा, बटन, ठीक है, और यहाँ पे लेट्स से क्लिक, ओके, और लेट्स से मैं इसको ऐड कर देता हूँ एक डिव के अंदर, और एक सेकेंड रुकिए, डिव डॉट यहाँ पे लेट्स से ऐप क्लास था मेरा, ठीक है, ओके। अब इसके अंदर ये मैंने लिख दिया, या फिर एक सेकेंड, बटन, और इसको क्लास दे देते हैं, क्लास नेम, और यहाँ पे, अ, बी टी एन दे दिया मैंने, यहाँ पे क्लिक मी। अब लेट्स सी ये काम कर रहा है कि नहीं। रिफ्रेश किया इसको एक बार, तो ये काम कर, क्लिक मी यहाँ पे आ गया। अब इंस्पेक्ट करते हैं, कोई एरर तो नहीं आ रही, नहीं आ रही, यहाँ तक सब चीज़ सही है। अब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो बेसिकली इसको यूज़ करना है, इसको सुनना है, इसकी कहानी कैसे सुनेंगे। क्लिक तो हो रहा है, लेकिन अब कहानी कौन सुनाएगा, कहानी सुनाने वाले का नाम है, ये बटन है, तो इस पर हम क्या करेंगे, क्लिक। तो हमें पता है कि यहाँ पे कैमल केस फॉलो करना है और एच टी एम एल का सेम इवेंट का जैसे लिखते हैं वैसे लिखना है। अब ये कहानी सुनाएगा, अब सुनने वाला कौन है, ये इवेंट ट्रिगर होगी, लिसनर होना चाहिए, राइट, इस इवेंट को हैंडल करने वाला हैंडलर होना चाहिए। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हैंडलर बनाएंगे, राइट। तो लेट्स से यहाँ पे हैंडल क्लिक करके मैं बना रहा। ओके, क्लास में बेसिकली मेथड ऐसे बनाते हैं, है ना। और मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, यहाँ पर this use करना पड़ेगा कीवर्ड, क्योंकि हम क्लास के हैंडल क्लिक को रेफर कर रहे हैं। और यहाँ पे let's say ये कुछ देगा, ये let's say event देगा, तो मैं एक बार कंसोल लॉग इवेंट करूँगा। So console dot log event. अब let's see ये इवेंट प्रिंट करता है कि नहीं, राइट। रिफ्रेश करते हैं और मैं क्लिक पे करूँगा और यहाँ पे काम करना शुरू कर दिया, ठीक है। इसके जगह पे काम करते इनपुट एलिमेंट लेते हैं, नॉर्मल सा टाइप टेक्स्ट रहेगी और इस पर भी दे देते ऑन चेंज, राइट, क्योंकि ये कीबोर्ड से इंटरेक्ट करेंगे हम, ठीक है। इस पर कीबोर्ड से हम चेंज करेंगे इनपुट को और चेंज होगा। और मैं यहाँ पे लिख रहा एक नया मेथड बना देते हैं हैंडल, और बेसिकली ये क्या हैंडल चेंज, ठीक है, ऐसे मैंने करके बना दिया। यहाँ पे सिंपली कुछ नहीं, इवेंट ये अपने को कौन देगा, रिएक्ट देगा, और यहाँ पे सीधा रेफरेंस पास कर रही है, यानी फंक्शन की बॉडी जिस पे है। तो ये मेरा हैंडल चेंज है, राइट, चेंज। सो अब देखते हैं कि ये भी काम कर रहा है कि नहीं। इसके अंदर भी क्या करते हैं, कंसोल लॉग कर लेते हैं event. Let's see it's working और not. Refresh करेंगे और यहाँ पे टाइप करेंगे, सो ये भी काम कर रहा है, है ना। अब एक बार इवेंट डॉट टारगेट, मुझे पता है इसके टारगेट के अंदर ये बेसिकली अपने को क्या मिला था, ये रैपर, राइट, एक्चुअल जो नेटिव एलिमेंट है ना उसके ऊपर रैपर है ये, I mean to से जो नेटिव इवेंट है, okay. So basically native event है और इसका रैपर क्या है, सिंथेटिक बेस्ड इवेंट, ये हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था। रिफ्रेश किया मैंने, अब मैं अगर कुछ टाइप करता हूँ तो ये देखिए वर्क कर रहा है। सो बेसिकली ये एक तरीका है जिसमें कि आप रिएक्ट क्लास बेस्ड कंपोनेंट में इवेंट अटैच, इवेंट यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, अटैच कर सकते हैं किसी भी एलिमेंट पर, एच टी एम एल एलिमेंट पर। अब यहाँ तक चल रहा है। Let's say मैंने एक नया प्रॉपर्टी बनाया, कुछ भी एग्जाम्पल के लिए आप यहाँ पे कुछ भी बना सकते हो। मैं लिख रहा this dot data equal to let's say blank, right, और जब मैं क्लिक करूँ तो इस पर मैं रख दूँ कुछ भी, जो भी वैल्यू आ रहा है उस पर असाइन करता हूँ। This dot data equal to मैं क्या करना चाहता हूँ, event dot target dot value. So basically ये मेरा इंस्टेंस का ये है ना, क्लास का ये मेंबर है, तो मैं इसको यहाँ यूज़ कर सकता हूँ। और एक बार नीचे प्रिंट करते हैं कि ये रियल में काम कर रहा है कि नहीं। सो this dot data, अब देखते हैं कि ये काम करेगा कि नहीं। तो बेसिकली ये मेंबर वेरिएबल है जो अपना मेंबर प्रॉपर्टी है, इस पर हम डेटा रख रहे हैं, राइट, ये चीज़ और हम ऐसे कर सकते हैं। अब मैं क्या करता हूँ, इसको सेव करके रन करते हैं, रिफ्रेश। Let's say अब मैं रिफ्रेश करके यहाँ कुछ टाइप करता हूँ। Let's say मैंने टाइप किया आर, तो आप क्या देखेंगे यहाँ तुरंत एरर आ गया, और जिसमें ये बोला जा रहा है कि uncaught type error, type error आया और can not set. Type error कब आता है, जब आप किसी चीज़ को ढूंढ रहे हो और नहीं मिल रहा है, राइट, अगर कुछ चीज़ उसके लिए डिफाइन ही नहीं है तो type error can not set properties of undefined. कह रहा है कि जो भी अगर कोई चीज़ अनडिफाइन है उसके ऊपर प्रॉपर्टी सेट नहीं की जा सकती, यानी कि बेसिकली ये बता भी रहा है कि सेटिंग डेटा, इसको ये डेटा अनडिफाइन मिला, क्यों, अब चेक करते हैं कि डेटा को कौन ढूंढ रहा है, दिस ढूंढ रहा है, राइट। तो एक बार देखते हैं कि दिस की वैल्यू क्या है। अब मैं यहाँ पे सेव करके रिफ्रेश करूँगा, क्योंकि दिस किसको पॉइंट करना चाहिए यहाँ पे, क्लास को, राइट। ऐसे लिखते हैं ना जावास्क्रिप्ट में जो हमने पढ़ाई की थी सीरीज़ में। अब मैं लिखता हूँ रोहित, तो आप देखेंगे आर ही मैंने टाइप किया था कि यहाँ पे आ गया अनडिफाइन और ऐप जे एस सेवनटीन। ये देखिए बेसिकली ये क्या प्रिंट कर रहा है, प्रिंट कर रहा है अनडिफाइन, राइट। सो ऐसा क्यों हो रहा है कि बेसिकली ये अपने ही क्लास में खोया खोया घूम रहा है। आई I mean mean, ये इवन दो इस क्लास का मेंबर है लेकिन ये बिछड़ क्यों जा रहा है, है ना। बाकी सबको भाव मिल रहा है यहाँ पर दिस लगाकर, लेकिन इस फंक्शन यानी बेसिकली इस मेथड के अंदर ऐसा क्या हो रहा है कि दिस खो जा रहा है, और कैसे इसको मिलाएंगे इसके क्लास के साथ, जानने के लिए बने रहिए मेरे साथ। अब यहाँ पे देखिए क्लास है, राइट, सब चीज़ सही चल रहा है। प्रॉब्लम किसके साथ आ रही है, इस छोटे से दिस के साथ। इसके अंदर कहीं ना कहीं दिस हमारा गुम हो जा रहा है। तो प्रॉब्लम क्या हो रही है, ऐसा क्यों हो रहा है कि यहाँ तक सही चल रहा है, ये भी सही चल रहा है। सिंपल सी बात है, ये अपना रिएक्ट भैया है, ये क्या बोलते हैं कि जो भी रन करेंगे यही रन करेंगे, आप बस डिक्लेयर कर दो, डिफाइन कर दो। तो बेसिकली ये अपना क्या है, रिटर्न वाला जे एस एक्स है। तो ये क्या है, जे एस एक्स। इसको कौन रन करते हैं, रिएक्ट भैया रन करेंगे, राइट। अब यहाँ पे रिएक्ट भैया रन कर रहे हैं जे एस एक्स, सब चीज़ सही है, लेकिन यहाँ पे क्या है, ये क्लास अपना आया और इसने किसको रेफर किया, फाइनली इसको क्या मिला, this dot change handle change, ठीक है। तो अभी जे एस एक्स यानी कि बेसिकली यहाँ कहाँ रन हो रहा है, अपने ब्राउज़र पे जो भी चीज़ रन हो रही है एट the end, इसको this dot handle change, मतलब यहाँ पर क्या हुआ, ब्राउज़र जो है विंडो, इस पर क्या साइन हो गया, this dot handle change, right, ये असाइन हो गया ये मेथड। इसके बाद ये ब्राउज़र इसको रन कर रहा है। बेसिकली अभी किसको रन करेगा, हैंडल चेंज को रन करेगा, यानी जो भी मेथड इस पर असाइन किया है तो ये उसको रन कर रहा है। प्रॉब्लम क्या हो रही है कि रन कौन कर रहा है, ब्राउज़र, राइट। और ये किस मोड में चल रहा है, स्ट्रिक्ट मोड में। स्ट्रिक्ट मोड में चीज़ें कैसे रहती हैं, जैसा काम करना चाहिए वैसे काम करता है, हमने पढ़ा था। अब ब्राउज़र इस मेथड को रन कर रहा है तो ब्राउज़र बोल रहा है कि देखो मैं हैंडल चेंज को जानता हूँ, मैं रन कर रहा हूँ, अभी दिस मैं कहाँ से लाऊँ। यहाँ तक तो भाई इस क्लास ने क्या किया, ये जे एस एक्स ने क्या किया, ये this dot handle, ये जो अपना मेथड है सिंपली इसने ब्राउज़र को दे दिया रन करने को। अब बेसिकली ये जो दिया यानी कि रेफरेंस दिया है ना। अब ब्राउज़र इसको रन कर रहा है, ब्राउज़र बोल रहा है भाई कहाँ से दिस लाऊँ, मेरे पास तो बस यही मेथड बच गया, तो इसको बताना पड़ेगा। यही सेम चीज़ कैसे प्रोड्यूस कर सकते हैं, ये देखिए मेरे पास जे एस बीन है, लेट्स से मैं सिंपल क्लास बना रहा, क्लास ये ऐप है मेरा, ठीक है। और यहाँ पे मेरा जो भी रहेगा, लेट्स से यहाँ पे हैंडल, लेट्स से यहाँ पे कंस्ट्रक्टर है, ठीक है, एग्जैक्ट जैसा था वैसे ही लिख रहे हैं हम यहाँ पे, C U N S T R U C T और कंस्ट्रक्टर सही है। यहाँ पे दिस तो data equal to let's say my data, कुछ ऐसा था, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, हैंडल मेथड करके या हैंडल चेंज जो भी है, ओके, ये मेथड है अपना। अब ये क्या कर रहा है, लेट्स से जो भी है ये चेंज कर रहा है इसको, तो यहाँ पे क्या दिस तो डेटा इक्वल टू किया इज़ इट वर्किंग, राइट, यही चीज़ वहाँ हो रहा है। अब इसने दे दिया किसको, जे एस एक्स को। अब जे एस एक्स को मिल गया, मतलब यहाँ पे कॉन्स्ट ऑब्जेक्ट क्रिएट किया, मतलब मैंने न्यू ऐप करके, ठीक है, न्यू ऐप, ओके, ये चीज़। और अभी अगर मैं यहाँ पे न्यू ऐप करूँगा, इसको कंसोल लॉग करते हैं, console dot log new app करूँगा, ठीक है, और फिर हैंडल इसके ऊपर कॉल कर सकते हैं, हैंडल चेंज, मैं ये कॉल करके देखता हूँ तो आउटपुट क्या आएगा, रन करते हैं, अनडिफाइन आ रही है। रीज़न क्या है, यहाँ पे असाइन तो हो गया, एरर नहीं आया, तो मैं पे प्रिंट करता हूँ, ठीक है, यानी यहाँ पे सही काम कर रहा है अभी तक। अब मैं रन करता हूँ, it is it working, right, so सही काम कर रहा है, है ना। अब मैं क्या करूँगा, ये दे दूँगा जे एस एक्स भैया को, तो ये अपने जे एस एक्स भैया यानी ब्राउज़र को दे दूँगा, ब्राउज़र फ्रेंड, ठीक है, ये अपना ब्राउज़र विंडो है, एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे दिया। अब यहाँ अपनी फंक्शन रन करिए, कौन सी, new app dot handle change, इसने ब्राउज़र ने मांग लिया कि मैं रन करूँगा। अब ब्राउज़र इसको रन कर रहा है, कंसोल डॉट लॉग, यहाँ पे सॉरी, यहाँ पे क्या browser dot win browser window variable का नाम है, बेसिकली बता रहा है कि ये ब्राउज़र है, और यहाँ पे ये रन कर रहा है इस फंक्शन को, ठीक है। अब इसको हटा देते हैं, ये कमेंट कर देते हैं, अब इसको रन करते हैं, एक काम करते हैं, इसको क्लियर किए, रन किए। अब आप देखिए यहाँ पे एरर आया, browser window is not a function, ठीक है। बेसिकली यहाँ पे मैंने ये किया और यहाँ सॉरी ये यहाँ पे मुझे रेफरेंस पास करनी थी, यहाँ मिस्टेक हो गई, क्लियर करते। तो मैंने क्या किया, इस फंक्शन को दे दिया ब्राउज़र विंडो को। मैंने यहाँ पे पहले क्या मिस्टेक किया, मैंने रन कर दिया, रन नहीं करना क्योंकि रन करने के बाद कुछ रिटर्न करेगा, राइट। तो मैंने दे दिया ब्राउज़र विंडो को, ब्राउज़र विंडो बोला कि मैं रन करूँगा। बेसिकली ऐसा मानिए कि ये अपना रिएक्ट वाला भैया है, ठीक है, या फिर फाइनली एट the end React जहाँ पर रन कर रहा है। अब मैं रन करूँगा तो आप देखिए can not set properties of undefined setting data, right, same error आ रही है। यहाँ पे आप मैच कर लीजिए जो मुझे आ रहा है, कंसोल डॉट लॉग, यानी कि देखिए can not set properties of undefined setting data, right, ये चीज़ देखिए और ये चीज़ देखिए, एग्जैक्टली सेम चीज़ हो रही है ना, दोनों एरर सेम है। तो अपने को समझ में आया कि प्रॉब्लम क्या हो रही है, है ना। प्रॉब्लम ये हो रही है कि यहाँ पे जो अगर मैं दिस प्रिंट करूँ कंसोल डॉट लॉग तो आएगा this undefined, clear run, right, undefined. यहाँ पे भी सेम हो रहा है, अपने को मिल रहा है दिस अनडिफाइंड, है ना। तो यही मैटर है यहाँ पे, कौन रन कर रहा है, ब्राउज़र रन कर रहा है इसको। इस मेथड को ब्राउज़र ने बोला कि मैं रन करूँगा, तो ब्राउज़र रन कर रहा है, है ना। अगर इस क्लास से रन करते, इस क्लास का कोई इंस्टेंस होता है वो रन करता है तो उसको पता चल जाता है कि ओके दिस क्या है, क्योंकि इससे कैसे पता चलता है, हम कैसे पता करते हैं कि दिस का वैल्यू क्या रहेगा जो कॉल कर रहा है। एग्जाम्पल के लिए अगर हमने यहाँ पे हैंडल चेंज कॉल किया तो डॉट के इधर साइड वाला जो भी है उसी को दिस पॉइंट करेगा, लेकिन यहाँ पे तो कुछ नहीं है, यहाँ पे एज ए ग्लोबल रन हो रहा है, राइट, और स्ट्रिक्ट मोड है। तो प्रॉब्लम यहाँ पे यही है, आप समझ में आ गया है ना कि बेसिकली यहाँ पे दिस अनडिफाइंड क्यों आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे बेसिकली इसने किसको हैंड ओवर कर दिया, ब्राउज़र को। ब्राउज़र ने इसको रन किया ऐसे जैसा हमें दिख रहा है ये चीज़ है ना, ये। और ये लास्ट में एट एंड आपको अपने को जब उसने रन किया तो ये एरर आई। अब इसको कैसे फिक्स करते हैं, फिक्स कर सकते हैं, हमने ऑलरेडी पढ़ा बाइंड करके। मैं बाइंड क्या करता है, आप बता रहे हो, बाइंड कर रहे हो मतलब बेसिकली बोल रहे हो कि हैंडल चेंज के अंदर जो भी दिस कहीं भी रन करो, ठीक है, लेकिन इसके अंदर जो दिस है वो किसको, वो बेसिकली वो किसको पॉइंट करेगा, ऐप को, ठीक है। अब मैं ऐसे क्लियर करता हूँ और यहाँ पे मैं पास कर रहा new app, new app basically object pass करनी रहती है। तो क्लियर किया और रन किया, अब देखिए एग्जैक्टली काम कर रहा है, है ना। तो मैंने क्या बोला यहाँ पे, देखो जो भी तुम this point करोगे ना बेसिकली इस ऑब्जेक्ट का पार्ट रहेगा, ठीक है, इस ऑब्जेक्ट को ही रेफर करना। तो ये ऑब्जेक्ट कौन सा है, इस क्लास का है, राइट। तो ये ऐसे काम कर रहा है। यहाँ पे इसको रीनेम कर देते हैं, इसका कर देते हैं app object, okay. So app object, और मैंने यहाँ पे पास किया, राइट, ये चीज़, और ये काम कर रहा है एज it is, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे अपने को क्लास का नाम नहीं पास करना है, ठीक है, क्योंकि क्लास ब्लूप्रिंट है, ये बस होल्ड करता है, बस ये बताता है कि आपका ऑब्जेक्ट ऐसा दिखेगा, है ना। जो चाहिए आप लिख देते हो कि ऐसा ऑब्जेक्ट का फॉर्म है। मिस, मतलब इंपॉर्टेंट कौन है, ऑब्जेक्ट। इसीलिए जब रन कर रहे हैं तो आप देखो यहाँ पे न्यू ऐप बेसिकली मैंने चेंज कर दिया ऐप ऑब्जेक्ट, राइट, यहाँ पे तो इसको भी चेंज करना पड़ेगा, क्लियर करते हैं। अब मैं रन करूँगा तो बेसिकली क्या प्रिंट हो जा रहा है, क्लास। क्यों? क्योंकि ये दिस किसको पॉइंट कर रहा है बेसिकली, इस क्लास को, है ना, इस ऐप को पॉइंट कर दे रहा है और प्रिंट कर दे रहा है। अपने को ये नहीं करना, ये क्या प्रिंट कर रहा है, दिस डॉट डेटा, है ना, ये। तो अपने को ये बेसिकली यहाँ पे ऐप नहीं प्रिंट करके क्या इसका ऑब्जेक्ट को रेफर करना है कि इस ऑब्जेक्ट को रेफर करो, ठीक है, दिस, है ना, अभी काम कर रहा है। यही चीज़ अगर आप नॉर्मली देखना चाहोगे तो कैसा, एक ऑब्जेक्ट बना लेते। लेट से मैंने क्या किया, क्लास हटा के मैंने वेर बनाया और ऐप करके एक ऑब्जेक्ट बना लिया, ठीक है। अब इस ऐप के अंदर बेसिकली मेरा क्या है, लेट्स से डेटा करके, ठीक है, data this is blank data, ऐसे मैंने किया, कॉमा दे दिया, ओके, यहाँ तक सही है। ये क्या कर रहा है, दिस प्रिंट कर रहा है यहाँ तक। अब मैंने क्या किया, ऐप बेसिकली, अब ये हटा देते हैं, ये इसका नाम दे देते हैं ऐप ऑब्जेक्ट, इससे बेहतर रहेगा। यही सेम चीज़ कर रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे कॉमा, आप यहाँ पे क्या करोगे, अदर वे में ऐसे यूज़ कर सकते हैं। ये शॉर्टकट सिंटेक्स था और ये नॉर्मल ऑलरेडी हमने जावास्क्रिप्ट में पढ़ा था, राइट, ये चीज़। अब मैं अगर देखूंगा, यानी कि बेसिकली ऐप ऑब्जेक्ट, ठीक है, इसको मैं कॉल करूँगा, इसको कमेंट आउट कर देते हैं, तो ये काम करेगा। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी पता है दिस के उधर वाला किसको पॉइंट करता है, डॉट के इधर वाला, उस दिस, दिस जो भी है हैंडल चेंज के अंदर, वो दिस किसको पॉइंट करेगा, जो भी डॉट की इधर साइड है, यानी ऐप ऑब्जेक्ट को पॉइंट करेगा, इसी ऑब्जेक्ट को, इसीलिए ये काम कर रहा है, कोई एरर नहीं आ रही, राइट, it is working जैसा भी है। अब यहाँ पर बेसिकली जो अनडिफाइन ये आ रही है ना, ये अनडिफाइन इसलिए आती है क्योंकि इसके अंदर से अगर आप कुछ रिटर्न नहीं करोगे तो अनडिफाइन दिखती है मेथड के अंदर से। अगर मैं ट्रू करूँ तो अब देखो ट्रू आएगा, राइट। सो बेसिकली ट्रू आ रही है तो इसका है, लेकिन ये वर्क कर रहा है। अब यही चीज़ मैं क्या करूँगा, ये दे दूँगा ब्राउज़र को रन करने के लिए, लो ब्राउज़र भैया रन करो, जैसा हमारे रिएक्ट में हो रहा है। तो अब क्या होगा, अब मैं इसको दे दिया रन करने के लिए, ये मैंने हटा दिया। अब आपको पता है ऑलरेडी हमने जावास्क्रिप्ट सीरीज़ में पढ़ा है कि जब आप ब्राउज ऐसे कॉल करोगे फंक्शन को रेफरेंस असाइन करके एक वेरिएबल पे और फिर इस वेरिएबल को कॉल करोगे एज अ फंक्शन, तो दिस किसको पॉइंट करेगा, विंडो को, और यही कर रहा है यहाँ पे, राइट। सो बेसिकली अपने को दिस क्या मिला, विंडो। एग्जैक्टली इस ऑब्जेक्ट को पॉइंट नहीं कर रहा है ना। ये चीज़ ऑलरेडी हमने जावास्क्रिप्ट सीरीज़ में पढ़ा था ये चीज़ के बारे में, क्योंकि हमेशा किससे पता चलता है दिस जो इसके इधर वाला रन कर रहा है, लेकिन ये कौन रन कर रहा है, खुद ग्लोबल स्कोप में रन हो रहा है, इसीलिए this point कर रहा है ग्लोबल को। अब यहाँ पे कैसा है कि इसको बताना पड़ेगा कि किसको पॉइंट आउट करो, तो मैं क्या करूँगा बाइंड, और मैंने क्या बोला ऐप ऑब्जेक्ट को पॉइंट करो, है ना, ये ऑब्जेक्ट है। जैसे ही ये करूँगा वैसे ही रन हो जाएगा। ये देखिए राइट, अब सही काम कर रहा है, it is working, है ना। और दूसरा क्या है, दूसरा ये है, वापस अगर हम क्लास में देखेंगे, मैंने रिवर्ट कर दिया कोड और आप देख रहे हैं क्लास है मेरे पास, ठीक है, वही चीज़ है, वही सारा चीज़ सेम है, ये रन करता है, ये हमने बाइंड करा है यहाँ पे। अब सपोज़ कि आपको बाइंड कीवर्ड पसंद नहीं, ठीक है, और आप इसका अल्टरनेट ऑप्शन चाहते हैं, तो आपको कुछ याद आ रहा होगा। अगर आपको बाइंड नहीं करनी, बाइंड से क्या करते हो बेसिकली आप बता रहे हो कि इस हैंडल चेंज के अंदर जो दिस है इस क्लास के ऑब्जेक्ट को ही पॉइंट करेगा, बेसिकली इसी ऑब्जेक्ट को पॉइंट करना चाहिए, आपने ये बताया राइट, यहाँ से, यानी कि बाइंड मतलब इस हैंडल चेंज का रिश्ता जोड़ो इसी ऑब्जेक्ट से, इवन दो आप भी ब्राउज़र कॉल करें चाहे कोई भी कॉल करे, कहीं से भी कॉल करो, इसके अंदर दिस इसी को पॉइंट करना चाहिए। तो इसका अल्टरनेट मेथड, अल्टरनेट वे क्या, मैं क्या यूज़ करूँगा, आपको याद आ रहा होगा अपने को एरो फंक्शन कब काम आएगा, यहीं पे काम आएगा। एरो फंक्शन क्या बोलता है, एरो फंक्शन पहले तो लेक्सिकली काम करता है, ठीक है, लेक्सिकली मतलब बोलता है कि ओ दिस वहीं का यूज़ करेगा जहाँ पे वो डिफाइन है। डिफाइन किसके अंदर, इस क्लास में, तो दिस पूरे क्लास को पॉइंट कर रहा है, तो इस, इस मेथड के अंदर भी दिस इसी को पॉइंट करेगा, चाहे कहीं से भी कॉल करे। तो आपको क्या करना है, इसको कन्वर्ट कर देना है एरो फंक्शन में, और अब जो दिस है बेसिकली ये किसको पॉइंट करेगा, आपका ऐप के अंदर जो भी है, राइट, इसके इंस्टेंस को पॉइंट करेगा, है ना। सो बेसिकली अब हम अगर रन करेंगे क्लियर करके जो भी है, तो आप देखिए एग्जैक्टली सेम काम कर रहा है and it is working, right. ये डेटा साइन हो रही है इस पर बिना कोई एरर का, और ये दोनों काम कर रहा है। अभी दो बार प्रिंट होगा रिटर्न। यहाँ पे क्या होगा, एरर आ गया है। बेसिकली यहाँ पे न्यू ऐप की जगह मुझे क्या करना है, जो ऑब्जेक्ट मैंने क्रिएट किया उसको पेस्ट करना है। ये टाइपो में एरर था। अब रन फिर से करते हैं और आप देखिए दो बार प्रिंट हो रही है, यानी कि यहाँ पर दिस किसको पॉइंट कर रहा है, सिंपल सी बात है, lexically it arrow function this Keyword checks where the function is defined and grab that value, ठीक है, जो भी जहाँ पे डिफाइन है। अब हैंडल चेंज किसके अंदर है, ऐप, तो बेसिकली इसको ही यूज़ करेगा और यही चीज़ हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। सो I hope समझ गए होंगे। तो पहला अपने को क्या है, बाइंड करना। लेट्स अगर आप बाइंड नहीं करना चाहते, ठीक है, अगर बाइंड करना चाहते तो यहाँ पे कैसे करेंगे, मैं इसको जूम करता हूँ। पहले चीज़ क्या है, एरो फंक्शन। तो अगर मैं इसको एरो फंक्शन में कन्वर्ट कर दूँ, let's see work करता है कि नहीं। सो मैंने कर दिया ये पहला मेथड, रिफ्रेश। अब मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ और ये देखिए वर्क कर रहा है बिना कोई दिक्कत का। और दिस किसको पॉइंट कर रहा है, ऐप को ही, है ना, सारा चीज़ सही काम कर रहा है, दिस लेक्सिकली काम कर रहा है। Let's say ये नहीं करना तो अल्टरनेट क्या हमने बोला था, बाइंड। हमें क्या करना है, बाइंड करना पड़ेगा, यानी कि हम क्या बोल रहे हैं कि बाइंड कर दो। और बाइंड कैसे करेंगे, बेसिकली आपको यहाँ पर आकर this dot right handle change, यही आपका मेथड इक्वल टू आप क्या करो, बाइंड हमेशा एक नया मेथड रिटर्न करेगा, नया मेथड रिटर्न करेगा यानी कि जो मेथड आएगा उसमें दिस की वैल्यू ऑलरेडी रहेगी, राइट, पॉइंट करेगी किसी क्लास को। तो मैं क्या करूँगा, this dot handle change dot bind, ठीक है। अभी नया मेथड रिटर्न करेगा, इस नया मेथड के अंदर दिस यानी कि हैंडल चेंज के अंदर जो दिस है बेसिकली एक वही दिस होगा जो पूरे जगह कॉल कर रहा है, राइट। और यहाँ पे दिस की वैल्यू क्या है, ऑलरेडी ऐप है, राइट, हमें बाहर से नहीं कॉल कर रहे ना, कंस्ट्रक्टर के अंदर है यही पूरा जगह दिस इसके अंदर ही है, जब तक ये बाहर से कोई थर्ड पार्टी कॉल ना करे। अब मैंने बाइंड कर दिया और मैंने बोला कि कहीं से भी तुम कॉल करो, ये हैंडल चेंज इसी क्लास के ऑब्जेक्ट को पॉइंट करने वाला है जो भी है। अब देखिए एग्जैक्टली मैंने सारा चीज़ सेम किया, रिफ्रेश, और अब अगर मैं कुछ करूँ तो ये देखिए अभी भी काम कर रहा है, राइट। यानी कि ये अपना दूसरा मेथड है, दूसरा वे है। अगर आप ये नहीं करना चाहते तो आप अब सपोज़ कि आपको बाइंड कीवर्ड पसंद नहीं, ठीक है, और आप इसका अल्टरनेट ऑप्शन चाहते हैं, तो आपको कुछ याद आ रहा होगा। अगर आपको बाइंड नहीं करनी, बाइंड से क्या करते हो बेसिकली आप बता रहे हो कि इस हैंडल चेंज के अंदर जो दिस है इस क्लास के ऑब्जेक्ट को ही पॉइंट करेगा, बेसिकली इसी ऑब्जेक्ट को पॉइंट करना चाहिए, आपने ये बताया, राइट, यहाँ से। यानी कि बाइंड मतलब इस हैंडल चेंज का रिश्ता जोड़ो इसी ऑब्जेक्ट से, इवन दो आप भी ब्राउज़र कॉल करें चाहे कोई भी कॉल करे, कहीं से भी कॉल करो, इसके अंदर दिस इसी को पॉइंट करना चाहिए। तो इसका अल्टरनेट मेथड, अल्टरनेट वे क्या, मैं क्या यूज़ करूँगा, आपको याद आ रहा होगा अपने को एरो फंक्शन कब काम आएगा, यहीं पे काम आएगा। एरो फंक्शन क्या बोलता है, एरो फंक्शन पहले तो लेक्सिकली काम करता है, ठीक है। लेक्सिकली मतलब बोलता है कि ओ दिस वहीं का यूज़ करेगा जहाँ पे वो डिफाइन है। डिफाइन किसके अंदर, इस क्लास में। तो दिस पूरे क्लास को पॉइंट कर रहा है, तो इस, इस मेथड के अंदर भी दिस इसी को पॉइंट करेगा, चाहे कहीं से भी कॉल करे। तो आपको क्या करना है, इसको कन्वर्ट कर देना है एरो फंक्शन में। और अब जो दिस है बेसिकली ये किसको पॉइंट करेगा, आपका ऐप के अंदर जो भी है, राइट, इसके इंस्टेंस को पॉइंट करेगा, है ना।
सो बेसिकली अब हम अगर रन करेंगे क्लियर करके जो भी है, तो आप देखिए एग्जैक्टली सेम काम कर रहा है and it is working, right. ये डेटा साइन हो रही है इस पर बिना कोई एरर का, और ये दोनों काम कर रहा है। अभी दो बार प्रिंट होगा रिटर्न। यहाँ पे क्या होगा, एरर आ गया है। बेसिकली यहाँ पे न्यू ऐप की जगह मुझे क्या करना है, जो ऑब्जेक्ट मैंने क्रिएट किया उसको पेस्ट करना है। ये टाइपो में एरर था। अब रन फिर से करते हैं और आप देखिए दो बार प्रिंट हो रही है, यानी कि यहाँ पर दिस किसको पॉइंट कर रहा है, सिंपल सी बात है, lexically keyword checks where the function is defined and grab that value, ठीक है, जो भी जहाँ पे डिफाइन है। अब हैंडल चेंज किसके अंदर है, ऐप, तो बेसिकली इसको ही यूज़ करेगा और यही चीज़ हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। सो I hope समझ गए होंगे। तो पहला अपने को क्या है, बाइंड करना। लेट्स अगर आप बाइंड नहीं करना चाहते, ठीक है, अगर बाइंड करना चाहते तो यहाँ पे कैसे करेंगे, मैं इसको जूम करता हूँ। पहले चीज़ क्या है, एरो फंक्शन। तो अगर मैं इसको एरो फंक्शन में कन्वर्ट कर दूँ, let's see work करता है कि नहीं। सो मैंने कर दिया ये पहला मेथड, रिफ्रेश। अब मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ और ये देखिए वर्क कर रहा है बिना कोई दिक्कत का। और दिस किसको पॉइंट कर रहा है, ऐप को ही, है ना, सारा चीज़ सही काम कर रहा है, दिस लेक्सिकली काम कर रहा है। Let's say ये नहीं करना तो अल्टरनेट क्या हमने बोला था, बाइंड। हमें क्या करना है, बाइंड करना पड़ेगा, यानी कि हम क्या बोल रहे हैं कि बाइंड कर दो। और बाइंड कैसे करेंगे, बेसिकली आपको यहाँ पर आकर this dot right handle change, यही आपका मेथड इक्वल टू आप क्या करो, बाइंड हमेशा एक नया मेथड रिटर्न करेगा, नया मेथड रिटर्न करेगा, यानी कि जो मेथड आएगा उसमें दिस की वैल्यू ऑलरेडी रहेगी, राइट, पॉइंट करेगी किसी क्लास को। तो मैं क्या करूँगा, this dot handle change dot bind, ठीक है। अभी नया मेथड रिटर्न करेगा, इस नया मेथड के अंदर दिस, यानी कि हैंडल चेंज के अंदर जो दिस है बेसिकली एक वही दिस होगा जो पूरे जगह कॉल कर रहा है, राइट। और यहाँ पे दिस की वैल्यू क्या है, ऑलरेडी ऐप है, राइट, हमें बाहर से नहीं कॉल कर रहे ना, कंस्ट्रक्टर के अंदर है, यही पूरा जगह दिस इसके अंदर ही है, जब तक ये बाहर से कोई थर्ड पार्टी कॉल ना करे। अब मैंने बाइंड कर दिया और मैंने बोला कि कहीं से भी तुम कॉल करो, ये हैंडल चेंज इसी क्लास के ऑब्जेक्ट को पॉइंट करने वाला है, जो भी है। अब देखिए एग्जैक्टली मैंने सारा चीज़ सेम किया, रिफ्रेश, और अब अगर मैं कुछ करूँ तो ये देखिए अभी भी काम कर रहा है, राइट, यानी कि ये अपना दूसरा मेथड है, दूसरा वे है। अब let's suppose आप ये बोरिंग कीवर्ड यूज़ नहीं करना चाहते, बाइंड वाइंड, तो आप क्या करेंगे, कमेंट आउट, और आप नॉर्मल अप्रोच से जाएंगे जो हम फंक्शनल में किए थे, राइट। इस ऑन चेंज को क्या चाहिए, फंक्शन की बॉडी चाहिए, मैंने दे दिया, राइट। अब यहाँ पे इसमें जो दोगे वो ऑन चेंज में एग्जीक्यूट हो जाएगा जब भी ये रिएक्ट इस फंक्शन बॉडी को कॉल करेगा खुद से, ठीक है। हम यहाँ पे क्या देंगे, this dot यहाँ पे हैंडल हैंडल चेंज, राइट। अब जब रिएक्ट इसको कॉल करेगा फंक्शन बॉडी को तो ये पास करेगा इवेंट, और हम क्या कर रहे हैं, इसी इवेंट को पास कर दे रहे, इसमें आगे भेजते रहे और यहाँ पे मिल जाएगी, राइट। अब इवन दो आप रिटर्न भी करोगे, जो हम फंक्शनल कंपोनेंट में कर रहे थे, ये नहीं भी करो तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि रिटर्न वैसे भी कोई काम का नहीं यहाँ पे, राइट। हम ऑन चेंज कुछ माँगता नहीं रिटर्न में, इसलिए यहाँ पे ज़रूरी नहीं रिटर्न करना, वहाँ भी नहीं था। तो ये चीज़ मैं बताना भूल गया उसमें, लेकिन ये चीज़ कॉमन है, ज़रूरत नहीं है आपको रिटर्न करने की। अब क्योंकि ये एक लाइन पे मैं करना चाहता हूँ तो भी हो सकती है, मैं रिफ़्रेश करूँगा लेट्स से, और मैं अभी अगर कुछ टाइप करूँ तो ये देखिए अभी भी काम कर रहा है, है ना। अगर यही चीज़ को मैं एक लाइन पे लाना चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, ये सिंपल, और यहाँ से ये हटाऊँगा और ये देखिए एक लाइन पे आ गया। अब यहाँ भी ये सेम काम करेगा। रीज़न क्या है काम करने का, सेम चीज़, रीज़न यही है कि ये कैसे काम करता है, लेक्सिकली। लेक्सिकली काम करता है इन द सेंस कि जब भी ऑन चेंज कॉल करेगा, राइट, रिएक्ट इस और ये फंक्शन एग्जीक्यूट करेगा, तब उस वक्त का जो दिस का वैल्यू है इसमें पास कर देगा, ठीक है। और उस क्योंकि ये जो फंक्शन है, ठीक है, बेस किस जोन में कॉल हो रहा है, यहाँ पे अगर मैं दिखाऊँ आपको फिर से उस लाइन पे ले जाकर, तो ये जो कॉल हो रहा है ना, ये यहाँ पर जो दिस की वैल्यू है ये पॉइंट करेगी अपने क्लास को, ठीक है, क्लास ऐप के अंदर पॉइंट करेगी, राइट। अब यहाँ पर इसीलिए दिस जो जाएगी, क्योंकि एरो फंक्शन है, तो यहाँ पे जो this function use, this keyword होगा, किस किसको करेगा, ऐप को ही करेगा, राइट। हमने सीखा ना ऐप कैसे, this keyword कैसे काम करता है, लेक्सिकली। ये बोलता है जो मुझे रन कर रहा है वो नहीं, जहाँ पे मैं डिफाइन हूँ। तो यहाँ ये किसके अंदर डिफाइन है, बेसिकली जे एस एक्स ये चीज़ ये क्लास के अंदर डिफाइन है। इसीलिए एरो फंक्शन जब रिएक्ट इसको रन करेगा ऑन चेंज, तब उस वक्त, ठीक है, ब्राउज़र को देने से पहले, ब्राउज़र को जब असाइन करेगा ये मेथड, राइट, उससे पहले यहाँ पर ये देखिए जब ये ब्राउज़र को देने वाला रहेगा उसी वक्त ये क्या चेक करेगा, एरो फंक्शन है, और उस वक्त का जो दिस है इसको बता देगा। बेसिकली यहाँ पे बाइंड का काम टाइप का कर रहा है, तो ये दिस का बता देगा कि भैया देखो ब्राउज़र, तुम मैं मैं एरो फंक्शन हूँ, ठीक है, और मैं this carry करता हूँ, और जब आप रन करोगे तो आप दिस किसको पॉइंट करोगे, जो इस बॉडी के अंदर कर रहा था, राइट। यानी कि जो दिस ये कीवर्ड ये है बॉडी मेथड फंक्शन है, इसके अंदर जो दिस की वैल्यू थी यही दिस की वैल्यू होने वाली है, राइट। अगर मैं यहाँ पे this print करूँ तो आप देखो क्या आएगा, दिस, ठीक है, लाइन नंबर क्या है, थर्टी है। अब देखते हैं क्या आता है, रिफ्रेश। अब देखो मैं कुछ भी टाइप नहीं किया, ठीक है, और अब भी मैं कर रहा ऐसे, राइट। अब ये कब कॉल होगा, ये ये फंक्शन, ये फंक्शन जो है ना, आई I mean mean, ये जो बॉडी है, है ना, ये बॉडी कब कॉल होगी, रिएक्ट कॉल करेगा जब ये ऑन चेंज ट्रिगर होगा। मैंने टाइप किया ए, अभी देखिए लाइन नंबर थर्टी वन, एक लाइन नंबर थर्टी वन किसको पॉइंट कर रहा है, इसी दिस को, राइट, यानी इसी को। और ये क्या बोल रहा है, ये किसको पॉइंट कर रहा है यहाँ पे, एक कर रहा है ऐप को, राइट, इसीलिए। और आप हर जगह देखो ऐप कर रहा है, तो यही जो दिस की वैल्यू है इसमें पास हो गई, राइट। अब ये जहाँ भी कॉल होगा, राइट, ये स्कोप कौन सा है, सॉरी ये स्कोप कौन सा है, ये ऐप कंपोनेंट का स्कोप है, इसीलिए ये मेथड कहाँ रन हो रहा है, इसके अंदर। तो इसने क्या उठाया, ये उठाया जो दिस का वैल्यू है, राइट। सो आई होप आप ये ऑलरेडी हमने जावास्क्रिप्ट सीरीज़ में पढ़ा है और आप वो रिवाइज़ कर सकते हैं। देखिए जब भी ऑन चेंज कॉल होगा लेट्स से, ठीक है, तो ये पूरा का पूरा मेथड कौन एग्जीक्यूट करने वाला है, ये ये कहाँ पे रन होगा, ब्राउज़र पे रन हो रहा है एग्जाम्पल, ठीक है, क्योंकि ये दिस में जो है ये ऑलरेडी दिस का रेफरेंस कैरी करता है, ठीक है, जहाँ पे डिफाइन है। तो यहाँ पे दिस किसको पॉइंट कर रहा है, ऐप क्लास को, ठीक है। अब इसको थर्ड पार्टी रन करेगा इसको, तो इसको पता है कि इस हैंडल चेंज के अंदर दिस किसको पॉइंट करना है, ऐप को, राइट। और यही आप ये यूज़ नहीं करते, नॉर्मल आप देते, ठीक है, सिर्फ दिस डॉट हैंडल चेंज, यानी कि आप क्या कर रहे हो, ऑन चेंज इक्वल टू आपने बस लिख दिया दिस डॉट हैंडल चेंज लिख दिया, ठीक है, ऐसे कॉल किया रेफरेंस, तो ये सिर्फ जाता है इसको, है ना, ये। और ब्राउज़र लेट्स से अभी क्या वेर एक्स इक्वल टू क्या असाइन हो जाता, this dot handle change, right. अब एक्स कॉल होता, राइट, ये तो एक्स अब यहाँ पे कॉल हो रहा है ब्राउज़र को, दिस का नहीं पता, लेकिन अब यहाँ पे जो हो रहा है, यहाँ पे यही चीज़ क्या हो रहा है, वेर एक्स इक्वल टू यहाँ पे एक अपना बॉडी है, राइट, ये चीज़ है ना। तो बेसिकली ये जब रन होगा तो इसको पता है कि यहाँ का दिस का जो वैल्यू है किसको पॉइंट कर रहा है, ऐप को, क्योंकि यहाँ पे एरो फंक्शन है। एरो फंक्शन कैसे काम करता है, लेक्सिकली, जहाँ पे डिफाइन है वही दिस कैरी करता है, यहाँ पे दिस कैरी करता है, ये भूलता नहीं कहाँ से कॉल किया, मतलब कहाँ पे डिफाइन किया गया है, क्योंकि एरो फंक्शन डिफाइन किया गया ऐप के अंदर, राइट, ये जे सिक्स के अंदर, लेकिन ऐप के अंदर ही है, इसलिए कंप्लीट इस जो भी आप लिख रहे हो वो पूरा दिस किसको पॉइंट करेगा, ऐप को। सो आई होप आप समझ गए होंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much.